इस कारिक्रम के पुन्यार जग परिवार हैं इवन आयूशी मुष्रफ, B123 सेथी कॉल्मी, जैपुर, राजस्थान दीपक रतंचंद शाह परिवार कोधापुर, रविंद्र गुलाब चंद दोशी परिवार पंडरपुर, प्रतिभादोशी एवन तनजाशाह श्री पार्श्रनाद बिगंबर जैन, स्वाध्याय मंडल, करेली बाग बडोधरा गुजराद स्वर्गिय माता सीतावंती, धर्मपत्नी स्वर्गे मास्टर नत्थु रामजी मुनहानी की स्मृति में श्री सुरिंदर जैन, कांता जैन, श्री अशोक जैन, दीलक जैन, श्री पंकट जैन, अनिता जैन, श्री रजनीष जैन, दिपिका जैन, श्री रिशब, मुदित, रिदिमाघ, ख्वाईश जैन, S.K.J. रबर कॉर्परेशन दिल्ली मुक्ष मार्गश्यनी तारं भेतारं कर्म भूगतां ज्यातारं विश्वतत्पारां वन्दे तद्गुण लग्धये पंच परमेश्टी भगवान की जै संत शिरुमनी आचारु विद्या सागर्जी महराज की जै छटा अध्याय चल रहा है छटा हुआ है पहले जो कल की पाठशाला थी उसमें हमने क्या चर्चा की थी कि मन बचन और काई की क्रिया को योग कहते हैं और उस योग के कारण कर्म आते हैं अर्थात योग ही आस्रव है योग कितने प्रकार का बताया था दो प्रकार का शुब योग और अशुब योग शुब योग से पूर्णे का आस्रव होता है और पाप अशुब योग से पाप का आस्रव होता है पिछली पाठशाला में शुबयोग और अशुबयोग पर अच्छी चर्चा हुई थी हमें उमीद है कि आप पाठशाला बड़े मन से देखते हैं तो आपने कल सुनने के बाद अपने जीवन में कुछ बुरा छोड़के कुछ सांसारिक जगणों को छोड़के परमार्त के कारियों में लगने का कुछ ने कुछ अधिक संकल्प बनाया होगा अब आज आगे चलते हैं आश्रव कितने प्रकार का होता है तो आचारी ने अगला सूत्र कहा है सकशाया कशाययोह सामपराई केरिया पथयोह सकशाया कशाययोह सामपराई केरिया पथयोह सकशाया कशाययोह सामपराई केरिया पथयोह संदी भी चीट करके समझेंगे सकशाय अकशाय योहु सकशाय कशाय सहित जीवों के अकशाय योहु संदिविच्छीत कर लिया अकशाय योहु कशाय रहित जीवों के इन जीवों के आस्रव होता है उसे क्या कहते हैं सामपरायक और एरिया पत योहु अर्थात सामपराईक और इरियापत आश्रव कहलाता है अर्थात कशाई सहित जीव है सकशाई है उसका आश्रव सामपराईक और जो कशाई रहित है अकशाई जीव है उसका आश्रव कहलाएगा इरियापत आसरव के दो भेद हो गए सामपराइक आसरव और इरियापथ आसरव कशाई सहित जीवों के जो कर्म आते हैं वह सामपराइक आसरव कहलाता है कशाई रहित जीवों के जो कर्म आते हैं वो इरियापथ आसरव कहलाता है ये दौनों आसरव किल किल गुनुस्थान वाले जीवों के होते हैं आप यह लगाई na कशाय सहित जीव कहा तक हैं और कशाय रहित जीव कौन कौन से मालू पढ़ जायेगा कौन सा आशरव किस के होता है अभी आपने क्या समझा कशाई सहित जीवों के सामपराई कासरव होता है कशाई सहित जीव पहले गुनुस्थान से दस्मे गुनुस्थान तक के जीवों के सामपराई कासरव होता है और कशाई रहित जीवों के अर्थात 11 बार है और 13 गुनस्थान वाले मुनी महराज़ों के इनके कशाई रहित होने से इरियापथ आसरव होता है इरियापथ आसरव कैसा होता है जैसे मानलो टीन की चादर लगी है उपर बारिश आयी बारिश का पानी आया और चला गया जो कर्म आयें और रुक जाएं ठेहर जाएं सामपराईक जो कर्म आयें और चले जाएं रुके नहीं उन्हें हम कहते हैं एरियापत्थ आश्रम इरियापत आस्रव के गुनुस्थान 11, 12 और 13 इन तीन गुनुस्थान वालों के कशाय नहीं होती अकशाय यो हो ये अकशाय वाले हैं और इनका आस्रव इरियापत आस्रव है इसमें कर्म आते तो हैं पर रुकते नहीं एक समय में आना और फल देना अगले समय में चले जाना बस आना और फल देना एक समय का कारे और जड़ जाना चले जाना दूसरे समय का कारे रुपने का कोई काम नहीं आसरब के दो भेद बताए सामपराइक और इरियापत अब सामपराईक आश्रब के कितने बेद हैं ये अगले सूत्र में देखें इंद्रिय कशाया व्रतक्रियाः पंच चतु पंच विंशत संख्याः पूरवश्य भेदाः बोलिए आईए इसको जरा बोल्ट पे समझाते हैं थोड़ा सा कड़ा सूत्र हैं सूत्र को ध्यान से देखें जरा इंद्रिय कशाय अव्रत यहां संद बे छेत किया अव्रत और क्रियाः फिर देखें इंद्रिय कशाय अव्रत और क्रियाः कितनी पांच चार पांच और पांच और बीस पच्चीस भेद हैं क्या मतलब हुआ देखें इंद्रियाः पांच कशाय चार अव्रत मने पाप पांच और क्रियाः कितनी पच्चीस प्रकार की क्रियाएं पूरवश्य मने पहले वाले के पहले वाला कौन सा पहले सूत्र मता सामपराई के रियापथियो हो अर्थात सामपराईक आसरव के भेद हैं सामपराईक आसरव के 49 भेद देखें पांच इंद्रियों के विशे अर्थात अगर आपके मनवचनकाई की प्रिवर्ति पांच इंद्रियों के विश्यों में लगी है पांचिंदरी इसपर्षन रसनाग्रांण चक्ष्यु करन। अगर क्रोद मान माया लोभ। तो साम्पराई का श्रव होगा। अव्रत माने पाप, व्रत माने पापों को छोड़ना, अव्रत माने पाप, हिंसा, जूट, चोरी, कुशील और परिग्रह पाँच पापों में अगर मन वचन काई लगे हैं तब जो आस्रव होगा ना सामप्राइक आस्रव होगा और पंच विंशतिक क्रिया, पच्चीश प्रकार की क्रिया, पच्चीश प्रकार की क्रिया में आपकी सभी क्रियाएं आ जाती है इन विभिन क्रियाओं में अगर आपका मन लगेगा, बचन लगेगा, काई लगेगा तो सामप्राइक आस्रव होगा 25 क्रियाओं का वरणन विशेश तो विभिन शास्त्रों में मिल जाएगा लेकिन सबसे ज़्यादा इसमें समझने वाली दो क्रियाएं है एक सम्यक्त क्रिया और एक मिथ्यात क्रिया सम्यक्त क्रिया सच्चे देव शास्त गुरू की भक्ती पूजा आदी जो सम्यक्त को बढ़ाने वाली क्रियाएं हैं उन्हें कहते हैं सम्यक्त क्रिया सम्यक्त क्रिया अर्थात सम्यक्त को बढ़ाने वाली सच्ची देवशास गुरू की भक्ति आदिका करना इसका नाम सम्यक्त की बढ़ाने वाली क्रिया होने से सम्यक्त क्रिया है ये सब क्रियाएं ये सम्यक्त को बढ़ाने वाली सम्यक्त वर्धनी क्रियाएं हैं मिठ्यात्य क्रिया इससे विप्रीत ले ले जो सच्चे देव शास्त गुरू नहीं है अर्थाथ जो अरहंत भगवान सच्चे देव जिनवानी सच्चे शास्त निर्गरंत गुरु के अलावा जो अन्य देव शास्त गुरु सभी और अन्य सब धर्मों के हैं उनके साथ उनकी भक्ती उनमे अनुराग उनका सम्मान उनकी सेवा आदि करना ये मिठ्यात तो क्रिया है हम रोज पुया में बोलते हैं न देव शास्त्र गुरू रतन शुब तीन रतन करतार ये सच्चे देव, सच्चे शास्ट और सच्चे गुरू ये सम्मिक दर्शन, सम्मिक ज्यान, सम्मिक चारित्र को देने वाले हैं पर हाई हाई हमने इनको तो छोड़ दिया और जो सच्चे देव, शास्ट गुरू नहीं है उनके चक्रों में फसके सारा जीवन नस्ट करने लगे और तो और जो हमें सनमार्ग दिखाने वाले सादुगण थे वे हमारी प्रिवर्ति हमें उस ओर ले जाने लगे कि नहीं नहीं इनकी पूझा करो नवग्रे की पूझा करो देवी देवत्ताओं की करो, क्या हो गया, बहुत गड़वड है, यह सम्मित्यात्युक्रिया में आएगा, हमारे आराध्य मात्र नो देव हैं, अन्य नहीं, पांच परमेष्टी, जिन वानी, जिन धर्म, जिन चैत्य और चैत्याले, कोई भी देवी देवता हमारे आरादनी हमारे पूज्य नहीं इसलिए उस चक्कर में बिलकुल न पड़े अन्यता मिठ्यात्युक्रिया होगी होगा क्या दर्शन मोहनी का बंद होगा बड़े भागे से मनुष्य परियाय मिली है भरत छेत्र में दिगंबर जेन कुल में हमने जन्म लिया है अगर हमने इस परियाय का लाव नहीं उठाया तो क्या होगा अनंद काल फिर संसार भर्वन होगा वर्तमान में इन क्रियाओं को करके तो पौंसें चिर दर्शन मोह एव हम अपने दर्शन मोहने को और पुस्ट बना रहे हैं हटें हटो इन से छोड़ दो सच्चे देव शास गुरू की आराधना में लगो क्योंकि इनके अलावा और कोई आराध्य ही नहीं और इसका नाम है सम्यक्त क्रियाओं अगर इन क्रियाओं में लगे रहेंगे आजकर बहुत से लोग तो ऐसे हैं जो मिक्स हो गए अन्य धर्मों के बृतों को करने लगे जैसे दिगंबर जेन बहुत सी मेलाएं करवा चौत रखती हैं मैं कहता हूँ करवा चौत का व्याख्याद दिगंबर जेन धर्म में नहीं है क्यों रखती हैं आप अन्य धर्मों के हम तेवारों को मानते हैं क्यों मानते हैं क्या कोई अन्य धर्म बाला आपके तेवारों को माननेता है क्या कभी नहीं मानता फिर आप क्यों चक्कर में पड़ें? आप धीले क्यों हो रहे हैं? मजबूत हो ये बिलकुल कटर होना चीए. ये ही सच्चे देव शास्त गुरू है, इनकी बताई जिनवानी जो है न, ये ही आराद्य है, इसमें जो लिखा है, वो ही मेरे करने योग्य है. इस तरह पक्का मन बनाना है हमें, तब हमारी मिठ्यात्युक्रिया हटेगी, सम्यक्त्युक्रिया बनेगी. सम्यक्त्युक्रिया पुर्णे बंद का कारण, मिठ्यात्युक्रिया महान पाप बंद का कारण है. इसलिए हम इन 49 क्रियाओं को समझें, एक बार फिर समझ लें. पाँच इंद्रियों के विशे, पंचिंद्रियों के विशे में अगर हम समय दे रहे हैं मनोरंजन का, खेलकूत का और और का सब सामपराई का अस्रव होगा तो पाँच इंद्रिय, चार कशाय, पाँच पाप और इसके अलावा जो 25 प्रकार की क्रियाएं हैं इसलिए क्रिया भी करें, तो जिंद्रों बढ़ाने वाली, आत्मा को पवित्र करने वाली, देव, पूजा, दान, स्वाध्याय आदि क्रियाओं को करें अन्निकों नहीं, इस पर बहुत अच्छी तरहें विचार करना चाहिए और एक काम और करना चाहिए, आज हमें क्या हो गया, मंदरों में कभी जाते हैं ना, तो हमें क्या दिखाई पड़ता है सब 30-40 बरच से उपर के इस्तरी पुरुष दिखाई पड़ते हैं, यंग तब का मंदरों में आता ही नहीं, उनको पढ़ाई से फुरसत नहीं, टीबी से, कंप्यूटर से, और कारियों से फुरसत नहीं, कभी आपने सोचा, हम और आप तो चले जाएंगे, हमारे बाद में बिरासत में इस धर्म की रक्षा करने वाली जो हमारी संतान है न, उसका क्या होगा, वो कहां जा रही है, उसे रस्ते पे कैसे लाएं, हमने कभी नहीं सोचा, क्या होगा, सब कुछ हमारा चला जाएगा, मंदरों में यंग लोगों की, बच्चों की उपस्त बिलकुल नगर ने हो गई, मैं जब भी जाता हूँ, देखता हूँ मंदरों में, तो सोचता हूँ, ये हो क्या रहा है, बच्चों में संसकार नहीं डालेंगे, कैसे धर्म हमारा चलेगा, हमें इस पर अच्छी तरह बिचार करना चीए, हम सभी के सामप्राइक आस्रव होत हैं, तो भी हमारा जो आस्रव है, सामप्राइक आस्रव होगा, तो प्रस्नी उठता है, तो क्या सामप्राइक आस्रव सभी जीवों के एकसा होता है, या किनी कारणों से उसमें विशेशता भी होती है, अगला सुत्र देखिए, बोलिए, इस सूत्रकार्थवी बोर्ड पर देखते हैं जरह, आस्रव में किन कारणों से विशेस्ता होती हैं, इस सूत्र में हमको यह समझना हैं, देखें जराएं, तीब्र, मंद, ज्यात, अज्यात और भाव, इसको हम कैसे लगाएंगे, तीब्र भाव, मंद भाव, ज्यात भाव, और अज्यात भाव, और अधिकरण विशेश और वीर विशेश से तत माने उस आस्रव में विशेश्ता होती है, विशेश्ता होती है, अज़ा डिफरेंस पढ़ता है, आस्रों में विशेश्ता के कारण, अब जराएंगे, इनको समझते हैं, यह सूत्र बहुत समझने वाला है, तीब्र भाव और मन्दर भाव हमने कोई कारिक किया अगर उसमें हमारा तीबर राग है तीबर द्वेश है तीबर कशाए है तो आसरव और प्रकार का और अगर माली जी मन्द कशाए है मन्द राग द्वेश है उससे कुछ भी किया तो वह अलग प्रकार का सब तरह देख ले माली जी आप पूजा करने बैठे हैं और पूजा करने में आपका मन नहीं लग रहा क्यों नहीं लग रहा आप पूजा मात्र पढ़ रहे हैं अर्थ पर आपका ज्यान नहीं पंच मेरू नंदिश्वर दीप की पूजा आप कर रहे हैं आपको पंच मेरू नंदिश्वर दीप के बारे में जानकारी नहीं क्या होगा मन तो लगेगा मन्द मन्द लगेगा तो पुन्य कितना मिलेगा पुन्य भी थोड़ा थोड़ा मिलेगा और अगर आपको पूरा ग्यान है आपने आख बंद किये और आपने ऐसा सोचा सामने आपके पंच मेरू और असी जिनाले बन गए और आप भक्ती में डूब गए तीब रभाव तो पुन्डी भी कैसा मिलेगा आसरब सुभासरब भी कैसा होगा बहुत उतकर्ष्ट कोटी का होगा जैसे भाव वैसे आपके परिणाम जैसे आपके परिणाम वैसा आपका आसरब तो तीब रभाव और मंद भाव ग्यात भाव और अग्यात भाव कोई भी कार अगर आपने जान के किया है समझ के किया है अच्छी प्रकार ज्यान पूरवक किया है उसका आसरव अलग होगा अग्यान पूरवक क्रिया है तो उसका आसरव अलग होगा देखें कितना फरक पड़ता है एक एक्जामपिल देता हूँ एक सज्जन ने आईस क्रीम खाई बजार से खरी दी और वो आईस क्रीम खाने लगे हमने उनसे का भहिया देखो आईस क्रीम में अंडा डाला जाता है उन्होंने का नहीं आजकल गर्मी बहुत है मुझे आईस क्रीम बहुत अच्छी लगती है आप जूट बोलते हैं इसमें अंडा नहीं डाला जाता हमने का अच्छा चलो दुकान वाले से पूशते हैं हम उसके पास चले गए हमने का भहिया इस आईस क्रीम में अंडा तो आप डालते हो ना यहां अंडा डालते हैं इसको प्रोटीन रिच बनाने के लिए उन्होंने का ठीक अब हमने उनसे का भहिया अब जब यह कह रहा है ना कि इस आईस क्रीम में अंडा पड़ता है ना तो इसको आप फैक दो तो वो बोले मैं नहीं फैकूंगा आप तो मेंसे और रुची पूरवक खाऊंगा आप सुचो कल तक उसी आईस क्रीम को खाने में उतना पाप नहीं था जो आज ग्यात हो जाने पर भी खाने में पाप लग रहा है आपको मालूम पड़ गया दही और दाल मिलाके अगर खाएं तो दुदल होने से जीव हिंसा लगती है आपने परुचन में सुन लिया और आपको मालूम है फिर भी अगर आप खाते हैं तो ग्यात भाव बहुत पाप लगेगा अग्यात भाव में जो हिंसा आदी होते हैं उनका आसरव कम होता है आसरव कमजोर होता है और जान करके उसी कारी को किया जाए जानने के बाद भी किया जाए इसका मतलब तीबर राग वशात किया जाए तो उसका आसरव अलग परकार का होगा तो ग्यात जान बूज कर करने का आस्रव अलग प्रकार का अंजाने में जो हो रहा है उसका आस्रव अलग प्रकार का आगे देखिए तीब रभाव मन्द भाव हो गया ग्यात अज्यात भाव अधिकरण विशेश अधिकरण विशेश मान लिजिए आप पूजा करने के लिए बैठें कहीं छेत रुपे गए पूजा करने के लिए आपने देखा मैली कुचेली पुरानी धोतियां रखी हुई थी वो पहन के आपने पूजा की या थालियां टेडी मेडी दरब टूटे फूटे चावल उनसे आपने पूजा की तो अधिकरण कमजूर था अच्छा नहीं था तो क्या होगा आपको पूजा का फन कम बिलेगा किसी जगे आप गए आपको नए धोती डुपटे सांदार सामिग्री और चान्दी के थाल में आप किसी ने आपके वरतन लगा दिये और बड़े भक्ति भाव से आपने पूजा की तो अधिकरण की विशेष्टा अधिकरण मने आधार आधार की विशेष्टा से आसरम में अंतर होता है पूजा तो कल भी आपने की थी कल की पूजा में आपका मन नहीं लगा तो अधिकरन कमजोर था इसलिए आज कल प्रवचनों में क्या कहा जाता है आप जैसे चावल खाते हैं वैसे ही भगवान को चढ़ाएं आप जैसे विदाम खाते हैं वैसे ही भगवान को चड़ाएं सामिक गरी भी उतकर्ष्ट जाती की होनी चाहिए क्योंकि अधिकरण की विशेस्ता से भावों में विशेस्ता बनती है एक बार का मौका था एक जगह जाना पड़ा तो वहां हमारे एक सज्जन आर के वाले किसंगड़ वाले सोने के वर्तनों में पूजा कर रहे थे उन्होंने हमसे कहा बैनाडा जी आप भी आजाओ हमारे साथ पूजा करने में हमने उनके साथ सोने के वर्तनों में पूजा की इतना आनंद आया जो हम कह नहीं सकते हैं तो ये पुर्णिबंद क्यों हुआ ये हुआ अधिकरण विशेश की वज़े से और अधिकरण कमजोर हो तो पूजा में मन नहीं लगेगा आपको पुर्णिबंद कमजोर होगा अंतिम दिया उन्होंने वीरे विशेश वीरे कहते हैं शक्ती शक्ती अगर कम है और ध्यान लगाएंगे तो ध्यान अच्छा नहीं लगेगा शक्ती ज्यादा है तो ध्यान लगाएंगे ज्यादा लगेगा आप देखो वीरे विशेश जैसे वर्तमान में हम लोगों का असम प्राप्ता सिर्पाटिका सेनन है अगर बहुत पाप करेंगे तो कहां तक जाएंगे तीसरे नरक तक और बजवशब नाराज सेनन हो तो कहां तक जाएंगे साथ में नरक तक और देखो पुन्नी की बात हमारा सेनन असम प्राप्ता सिर्पाटिका अच्छे से अच्छा ध्या साधना करेंगे तो ऊपर कहां तक जाएंगे आठ में तक और अगर हो बजब शब नाराज तो कहां तक जाएंगे सरवार शिद्धी और मोक्ष तक इसलिए वीर इमाने शक्ती की विशेष्टा से भी आसरों में विशेष्टा होती है जैन जैने जैने रविंद्र गुलाब चंद दोशी परिवार पंडर पुर प्रतिभादोशी एवं तनजा शाहत श्री पार्शुना दिगंबर जैन स्वाथ्याय मंडल करेली बाग बडोधरा गुजराद स्वर्गे माता सीता वन्ती धर्मपत्नी स्वर्गे मास्टर नत्थु रामजी मुन्हानी की स्मृति में झाल झाल